हेलो स्टूडेंट, जय माँ सरस्वती। सो स्टूडेंट, आज हम अपने चैप्टर नंबर टू को रिवाइज़ करेंगे एंड थ्योरेटिकली पार्ट तो हमने पहले ये थ्योरी वाला पार्ट पहले ही कंप्लीट कर लिया। सो सीधे प्रैक्टिस एक्सरसाइज पे चलते हैं। ओके, सो यहाँ से I think नहीं, इससे भी पीछे है। ओके, यहाँ से हमारी प्रैक्टिस एक्सरसाइज स्टार्ट हो रही है। And the first question in LCM of fifteen and twenty is. तो हमें lcm लेना है किसका, फिफ्टीन और ट्वेंटी का। तो देखो क्या होता है हमारा lcm, fifty and twenty. Yes, तो देखो इसके लिए कर लेंगे lcm किसका, फिफ्टी एंड ट्वेंटी हमारे पास है। तो पहले फिफ्टीन एंड ट्वेंटी को लिख लेंगे, फिर इनका lcm ले लेंगे। तो किससे, हमारे सबसे पहले टू से कर लेते हैं, फिर फिफ्टीन एजिस आ जाएगा ये टेन टाइम, फिर टू से ये एजिस आ जाएगा ये फाइव टाइम, फिर फाइव से ये फाइव थ्री टाइम, ओके, ये कितने टाइम, वन टाइम, फिर थ्री से one time and one time. तो इसका lcm कितना आ जाएगा हमारा, two into two into five into three. तो ये इसका हो जाएगा टू टू जा फोर, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फिफ्टीन इंटू फोर, फिफ्टीन फोर जा सिक्सटी। तो आंसर क्या आ गया हमारा, सिक्सटी। तो क्या हमें यहाँ पे अपने ऑप्शंस में सिक्सटी दिख रहा है? Yes, option number B is correct answer. ऐसे ही आप क्या करेंगे, आ, हमारे कौन सा है, सेकंड क्वेश्चन को भी करेंगे। ओके, अब देखो हमने क्या करना है, lcm ऑफ ए, हमें यहाँ पे क्वेश्चन दे रहे हैं, थर्ड क्वेश्चन है हमारा, lcm करना है हमने ऑफ किसका, A cube plus B cube and A to the power four minus B to the power four का। तो इसका कैसे करेंगे हम lcm, देखिए हम हमें क्या गिवन है, ए क्यूब गिवन है माइनस बी क्यूब गिवन है and A, A to the power four given है minus B to the power four given है। तो इसके लिए सबसे पहले देखिए क्या कर लेंगे, जो हमारा है अगर हम इसको ध्यान से देखें तो हमें क्या दिख रहा है, पहले A to the A cube plus B cube को तोड़ लेंगे। किस पे तोड़, किस पे टूट जाएगा ये, A plus B into A, A square minus A B plus B square. ये क्या है हमारा, ये इस पे टूट गया ना, A plus B into A minus B, B का होल स्क्वायर, इस पे टूट रखा है, ठीक है, इस पे हमने तोड़ दिया इसको, ये वही चीज़ है। ओके, अब देखो नीचे तो इसको कट कर लेते हैं, ये वही चीज़ है जो मैंने लिख ली ऊपर। तो अब A to the power four minus B to the power four को तोड़ लेंगे, इसको किस में तोड़ेंगे, देखो A to the power four, तो ये क्या हो जाएगा, सबसे पहले ए माइनस बी और क्या आ जाएगा हमारे पास, ए प्लस बी, ठीक है, दोनों आएंगे। उसके बाद क्या आ जाएगा, A square plus B square, ठीक है, ये आ गया हमारे पास। अब देखो अब lcm कैसे लेंगे, देखो hcf क्या हो जाएगा इसका, सबसे पहले इसका hcf क्या हो जाएगा, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। तो देखो इसमें भी क्या है, इन दोनों में से लेना है ना हमने, तो इसमें भी ये है, इसमें भी ये है, तो ये क्या हो गया, इनका हाईएस्ट कॉमन फैक्टर आ गया। लेकिन हमें एक रूल पता है पहले lcm का। lcm का रूल क्या है, जो हमें क्या दे रखा है, जो है डिजिट है उसका क्या करना है, lcm करना है अपॉन, उसका क्या करना है, जो हमारे hcf हमारा होता है ना lcm का, lcm का हमारा फॉर्मूला होता है lcm upon hcf, ये हमारा फॉर्मूला होता है, पीछे हमने पढ़ रखा है ये इससे पहले। तो देखो lcm क्या आ जाएगा, जो बा, जो बाकी बचा है वो क्या आ जाएगा हमारा lcm में आ जाएगा। तो क्या हो जाएगा, a cube minus b cube, बाकी पूरा बचा हुआ ए माइनस बी, कौन सा, ये a cube minus b cube कौन सा आ गया हमारा, अगर हम इसको कौन से पे कर रहे हैं, ये वाले में, ये पूरा ये वाला है, ये वाला इस पे हमारा है कौन सा, देखो ये ए प्लस है ना, तो इसका ये वाला भी इस पर आ गया, ऐड हो गया, तो ये हो गया। अब यहाँ आ गया, ये क्या हो जाएगा, a plus b upon a square plus b square. अब ये आ गया हमारा, इसके अपॉन में क्या आ जाएगा, hcf क्या रखा है, ए प्लस बी आ जाएगा हमारा। अब देखो, अब अगर इसको सॉल्व करते हैं हम, ए प्लस बी से ए प्लस बी हमारा क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, ये से ये कैंसिल हो गया, तो बचा क्या हमारे पास, a cube minus b cube a minus b into a square minus b square, ये बचा। हम चाहे इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, a cube minus b cube, इसको भी उस पर रख देते ब्रैकेट में, a square minus b square a minus b, ऐसे भी लिख सकते हैं। तो ये हमारा क्या आ गया, आंसर आ गया। तो हमारा जब ये आंसर आया है, क्या हमारा ऐसा कोई आंसर है, हमारे हमारे ऑप्शंस में ऐसा आंसर है? तो देखो देखते हैं क्या है हमारे ऐसा ऑप्शन पे आंसर। हमारा क्या आ रखा है, a cube minus b cube, यहाँ देखो a cube minus b cube, answer number C is right answer. तो क्या आंसर नंबर सी, यस, हमारा answer number C is right answer. Same as आप किसे करेंगे, इसे कर लेंगे। ओके, अब देखो एक बार मैं आपको बता देती हूँ hcf, मैंने आपको lcm बता दिया, अब मैं आपको बताती हूँ lcm। lcm किस किस का करना है, सिक्स एट एंड ट्वेल्व। तो हमें करना है hcf, hcf six eight and, and क्या है, ट्वेल्व है हमारे पास। तो देखो पहले सिक्स का कर लेते हैं, क्या आ जाएगा, टू थ्री जा सिक्स, थ्री वन जा थ्री, ये आ गया। एट का कर लेते हैं, टू फोर जा एट, टू टू जा टू, टू टू जा फोर, टू वन जा टू आ गया, ठीक है। ट्वेल्व का कर लेंगे, टू थ्री, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू थ्री जा सिक्स, थ्री वन जा थ्री। अब देखो इस पे क्या है हमारा, सिक्स के क्या क्या आ रखे हैं factor, two into three, eight के आ रखे हैं two into two into two, और ट्वेल्व के आ रखे हैं हमारे क्या, two into two into three. अब अगर हम देखें तो इन तीनों में क्या है, टू हमारा कॉमन है, तो hcf is टू आ जाएगा हमारा। तो हमारा टू कौन से ऑप्शन में है? हमारा टू बी ऑप्शन में, तो ये हमारा आंसर आ गया। सेम एज हम इसे भी करेंगे। अब देखो जैसे मैंने आपको बताया ये वाला सेम एज फैक्टर करने हैं हमने, लेकिन hcf में करना है फैक्टर, तो फैक्टर करेंगे। चलो इसको देख लेते हैं, ठीक है। हमारे पास क्या है क्वेश्चन, सेवेंथ क्वेश्चन हमें हमारे पास है hcf of x square minus nine and x square minus five x plus six, ये है हमारे पास, ये दो है। लेकिन हमें पता है कि हमारे जो hcf होता है उसका हमारा फॉर्मूला क्या होता है, hcf upon lcm होता है। ओके, अब ये होता है हमारा hcf का फॉर्मूला, हमने आपको पहले भी बता रखा है एक बारी, ठीक है। तो देखते हैं क्या इसको कैसे सॉल्व करेंगे हमारा। तो देखो सबसे पहले हम चलते हैं किस पे, इस पे चलते हैं। देखो इसको कैसे लिखेंगे, एक्स स्क्वायर माइनस नाइन है तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं एक्स प्लस थ्री और एक्स माइ एक्स माइनस थ्री, ये लिख सकते हैं। एक्स एक्स से एक्स को हम मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स स्क्वायर थ्री थ्री या नाइन वो भी माइनस में आएगा, तो ऐसे तोड़ सकते हैं। अब सेकेंड चीज़ हमारे पास क्या है उसे लेते हैं। हमारे पास है x square minus five x plus six, ये है। इसको हम क्या ऐसा लिख सकते हैं, x square minus three x minus two x plus six लिख सकते हैं। थ्री प्लस टू वही तो आ गया फाइव एक्स, तो ये हो गया। हम इसको ऐसे तोड़ सकते हैं। अब देखिए अब क्या होगा, आगे इसी पे देखो क्या आ जाएगा हमारा। अगर इसमें से हम कॉमन ले लेते हैं, इसमें से क्या ले लेते हैं, अगर हम कॉमन ले लेते हैं क्या एक्स कॉमन लेते हैं, अगर इसमें से अगर इसमें से एक्स कॉमन लेते हैं तो हमारे पास क्या बचता है एक्स, इसमें से एक एक्स बच गया और इसमें से क्या बच जाएगा थ्री बच जाएगा। ओके, इसमें से एक्स बच गया, इसमें से थ्री बच गया, माइनस यहाँ से हम टू से भी टू को ले लेते हैं तो टू के इधर क्या बच जाएगा एक्स माइनस थ्री बच जाएगा, ठीक है। ये वाला है ना सिक्स है तो ये थ्री बच गया, इसमें से क्या आ गया टू आ गया, एक्स रह गया, तो ये आ गया हमारे पास, ठीक है। तो हमारे पास क्या क्या चीज़ें आ गई, एक तो ये वाला ले लो, एक ये वाला ले लो, क्या है एक्स माइनस थ्री और एक्स, ये टू है, ओके ये टू है, टू है, ये बाहर हमने थ्री ले रखा है, ठीक है। तो देखो क्या क्या आ जाएगा हमारे पास, सॉरी बाहर भी टू है अंदर थ्री है हमारा, तो इसमें हमारा क्या आ गया एक्स माइनस थ्री और एक्स माइनस टू आ गया हमारे पास। एक्स माइनस टू कौन सा है, ये वाला एक्स और ये वाला माइनस टू, ठीक है, ये आ गया हमारे पास, ठीक है, ये और इसमें से इन दोनों में से एक्स माइनस थ्री कॉमन आ गया, ये हमारा एक्स माइनस टू आ गया। अब देखो इसमें और इसमें क्या कॉमन है, एक्स माइनस थ्री कॉमन है ना, तो हमारा क्या आ गया आंसर एक्स माइनस थ्री और एक्स माइनस टू कॉमन है दोनों में, है कि नहीं। इसमें भी एक्स माइनस थ्री है, इसमें भी एक्स माइनस थ्री है, तो रिक्वायर्ड hcf हमारे पास क्या आ जाएगा एक्स माइनस थ्री और एक्स माइनस टू। देखो एक्स माइनस थ्री, एक तो एक्स माइनस थ्री आ जाएगा हमारे पास, इन दोनों में है, इसको कॉमन ले लेंगे, बाकी बचा वाला क्या आ गया एक्स माइनस टू आ गया। तो ये हमारा क्या हो गया hcf। तो इस तरह से हम इसको सॉल्व करेंगे। आगे देखो हमारे पास और क्या क्या क्वेश्चंस आते हैं इस पर, वेरी सिंपल है हमारे पास ये सारी चीज़ें।
देखो एच सी एफ इसमें करना है सेम एज आप ऐसे ही उसमें भी करेंगे। अब देखो LCM ऑफ ये आगे LCM कैसे लेना है, तो हमें क्या करना है, इसके जो न्यूमिनेटर है, न्यूमिनेटर है उनका क्या करना है, hcf करना है, फाइव का hcf, एट का hcf, इलेवन का hcf। लेकिन और क्या करना है, LCM ये किसके लिए है हमारा, जो हमारे पास जब क्या हो फ्रैक्शन में हो, फ्रैक्शन में हो तो LCM कैसे करते हैं, फ्रैक्शन में हो तो क्या करेंगे, न्यूमिनेटर का LCM करेंगे, न्यूमिनेटर का LCM और डिनोमिनेटर का hcf करेंगे। ये हमारा फॉर्मूला होता है। जब क्या हो फ्रैक्शन में हो, हमें क्या दिया होगा, जब फ्रैक्शन में दिया होगा तो ऐसे करेंगे। और ऐसे ही hcf अगर हमें फ्रैक्शन में निकालना हो ना तो उसके लिए hcf ऊपर आ जाएगा, मतलब न्यूमिनेटर का hcf इसका LCM कर लेंगे। तो सिंपली हम इसको फाइंड कर सकते हैं। बाकी बचे अब ये वाले क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है तो मैं इनको कल कराऊंगी। यहाँ तक तो छोटे छोटे क्वेश्चन है, ये कुछ थोड़े लंबे क्वेश्चन है, करने में थोड़ा लंबा होता है, अगर प्रैक्टिस करेंगे तो तुरंत हो जाएंगे, मैं बताती हूँ तो इसलिए लेट होता है। सो, हमें टाइम मैनेजमेंट को भी ध्यान में रखना होता है, तो इन सारी चीज़ों को आप करेंगे, ठीक है। Thank you guys, अगले क्लास में मिलते हैं।